Hey my YouTube family, so welcome back to my channel the recipe 152। सर्दियों का मौसम शुरू होते ही हर घरों में पराठे बनने की भी शुरुआत हो जाती है, तो इसीलिए मैं लेके आई हूँ आज आपके लिए बहुत ही गर्मा गर्म gobhi ke parathoं की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही सॉफ्ट भी होगा। सो, उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे YouTube channel the recipe 152 को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको ऐसी ही मज़ेदार कुकिंग वीडियोस देखने को मिले। सो, बिना देरी किए हुए अब हम video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको लेना है gobhi. तो जितना आप बना रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप gobhi लीजिएगा और इसको आपको पहले छोटे साइज़ में काट कर अच्छे से धो लेना है और फिर इसको हम क्या करेंगे कि क्रश कर लेंगे। तो आपको फाइनली क्रश करना है कुछ इस टाइप से, नहीं तो अगर बारीक नहीं होंगे तो पराठे फट सकते हैं। तो इस तरह से आपको फाइनली चॉप करना है और देन आपको इस पर ऐड करना है एक चम्मच नमक और इसे मिक्स करके हम दो से तीन मिनट तक रख देंगे। फिर हम लेंगे अदरक। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ तीन अदरक का कली और लहसुन के साथ इसको हम इस तरह से तोड़ लेंगे और मिक्स कर लेंगे, पेस्ट रेडी कर लेंगे। तो अब तक ये हमारा हो चुका है। तो अब इसे हम हाथ से अच्छे से प्रेस करेंगे और इसका जो पानी है उसे रिमूव करेंगे। तो इस प्रकार से आपको इसका पानी जो है उसे हटा लेना है, इसका हम बाद में यूज़ करेंगे। फिर अब हम कढ़ाई गरम करेंगे, डालेंगे सरसों तेल और आपको जितना तीखा खाना है आप उसके अकॉर्डिंग हरी मिर्च डालिएगा। तो मैं यहाँ पे दो डाल रही हूँ और फिर डालना है jeera. अब जो हम अदरक और लहसुन का पेस्ट बनाए थे उसे भी डालेंगे और दो से तीन मिनट तक हम चलाने के बाद इसमें ऐड करेंगे घर के मसाले। तो सबसे पहले आपको डालना है आधा चम्मच lal mirch पाउडर, फिर आधा चम्मच डालना है आपको dhaniya पाउडर और आधी चम्मच डालना है आपको हल्दी पाउडर और इस सबको डाल के हम मसाले को फ्राई करेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे अब gobhi और gobhi को डालकर इसको हम अच्छे से चलाएंगे ताकि जो हमारा gobhi है वो अच्छे से फ्राई हो जाए। तो इस तरह से gobhi को फ्राई करके डालने से जो पराठा होता है बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो आपको इस तरह से कम से कम थोड़ी देर तक आपको gobhi को फ्राई करना है और टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको ऐड करना है चाट मसाला एक चम्मच। आप चाहे तो आमचूर पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। और इसी तरह से आपको gobhi को अच्छे से मिलाना है और तब तक चलाते रहना है जब तक ये फ्राई ना हो जाए। फिर इसमें हम dhaniya पत्ता डालेंगे और मिक्स करेंगे और ध्यान रहे कि अभी हम नमक इसमें नहीं डालेंगे, नमक हम बाद में इसमें ऐड करेंगे। अब आपको लेना है गेहूं का आटा और उस पर डालना है आधी चम्मच नमक और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और पानी डालकर इस तरह से हम गूँथ लेंगे। और इस तरह से आपको छोटे-छोटे बॉल्स काटने हैं और फिर इस तरह से आपको बीच से प्रेस करना है और इस तरह से एक बाउल के शेप में बना लेना है। फिर जो हमने स्टफिंग्स तैयार किए थे ना, अब उसमें हम डालेंगे नमक। तो इस स्टेज पे आपको नमक डालना है और फिर मिक्स कर लेना है।
और सभी को इस तरह से बाउल्स में रख के फिल कर लेना है। और अब इसको हम क्या करेंगे, चारों तरफ से प्रेस करके फिर से इसको गोला शेप में बनाएंगे और बेल लेंगे। तो इस तरह से आपको आराम आराम से बेलना है ताकि ये फटे ना। तो देखिए कितना स्मूथली ये बेला गया है। और इसे अब आपको डालना है गरम तवे पे और दोनों साइड से अच्छे से पलट पलट के इसको सेक लेना है। तो दोनों तरफ से जब ये सिक जाए तो आप या तो घी का यूज करिए या फिर कोई भी तेल का। और इस तरह से आपको दोनों तरफ से पलट कर इसको अच्छे से पका लेना है और इसी तरह से सबको पकाना है। और ये फाइनली आपका जो gobhi ka paratha हो जाएगा रेडी। सो आई होप ये video आपको पसंद आया हो। तो आप एक बार इस तरह से gobhi ka paratha घर पे ज़रूर ट्राई करिए, बनाइए और कैसा बना कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। तो फिर अब हम मिलते हैं नेक्स्ट video में एक अमेजिंग कुकिंग वीडियोज़ के साथ।